आभी मनाना जा रहा हूं फीश ओडली ये भेक्टी फीश का बनता है ये भेक्टी फीश एक एक पीश 25-30 ग्राम होता है इसको पहले धोड लेना पड़ते है अच्छी तरह से धोडने के बात पांच ग्रम नमक पांच ग्रम चिनी लापक पर दो ग्रम काश्विर मीच दो ग्रम जीरा पाउडर दो ग्रम आजीना एक ग्रम रस्षन दो से तीन ग्रम अद्रग दो ग्रम हरी मिट्च पेस्ट दो से तीन ग्रम में बूआ अधा इसका थोड़ा मीक्स करने लापता है इसको पांच से साथ मिनिट रख दे रहा हूं इसका जो क्रीम होता है इसका इंदर डाल डिटाई होता है उसको रेडी कर रहा हूं दोस्टारणर राल क्वाइ यहार रख कि पाश्छा करोड़ा, कर दोस्टार से साथ जाख विधर, कृछ साथ जाए झाल जाए, ठाच सेस्टाँ अबूड़ा होता आधा उंड़ा 15-20 ग नमक इसको आप पानी देगे इतना लगते उतना देना परता है ज्यादा पतला नहीं करना परता है इसको करना लगती क्टिस बास आचे टराज में शेकर ना बटे तर यह सका नहां ऐब दो कि भॉचर सबस्खें कि खाला नॉटीग पाली प्रॉटी जुटेंगा, सहाँ आगाई पाली उडं़ाईगे ष्ङोरे भाली जुछ mazeंटने टागई आगा छाएमा है, पॉटी जुछा आए दिग explorer फालीे, ड्रपष्मτα die अंकरी सिह आएर याचेचे मिक्स हो या नेगवाद थोड़ासा बेकिंग पाउडर पांच से छे ग्राम ये नेगवाद थोड़ासा पानी ये नेगवाद इसको फिर से मिक्स करलो अब इसको ठाई कर रहा हूँ अब इसको ठाई करने जा रहा हूँ अब तेल गरम या अब इसको ड्सकों दालना करिए ड्सकों दाल करिए ड्सकों दाल करिए कि यह थाई होने के लिए 5-7 मिनिट टाइम लगता है इसको निकाल रहा हूँ यह फीश ओली रेड़ी हो गया झाल